बड़ी खबर भगवान जगन्नाथ की यात्रा से जुड़ी हुई, जिसका आज है दूसरा दिन। मंगला आरती और भोग के बाद वापस से इस यात्रा की शुरुआत हो चुकी है। गुंडीचा मंदिर पहुंची रथ यात्रा। तो बड़ी जानकारी, भगवान जगन्नाथ अपने मौसी के आवास पर रहेंगे और इसी को लेकर के हर साल ये यात्रा निकाली जाती है। बड़ी संख्या में, लाखों की तादाद में लोग यहाँ पर पहुंचते हैं। ये तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर। आज सुबह विधि विधान के साथ वहाँ पर पूजा अर्चना हुई और इसके बाद एक बार फिर से जय जगन्नाथ के उद्घोष के साथ इस यात्रा की शुरुआत हुई। और इसको देखने के लिए, इस रथ यात्रा में सम्मिलित होने के लिए, रथ को खींचने के लिए बड़ी संख्या में लोगों की मौजूदगी भी रही। ये जो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है, ये इस वक्त लाइव तस्वीरें हैं जो कि जगन्नाथ की नगरी पुरी से इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। बड़ी संख्या में साधु संतों का जमावड़ा लगा हुआ है, लोग दूर दूर से पहुंचे हुए हैं। और कल से दरअसल इसकी शुरुआत हुई थी, उस वक्त भी तस्वीरें बेहद मनोरम थी। और ये एक ऐसा मौका होता है जिसका इंतजार साल भर श्रद्धालु करते हैं। और अब भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा शुरू हो चुकी है। वहां पर चारों तरफ जय जगन्नाथ की गूंज सुनाई दे रही है और बहुत खूबसूरती के साथ इस पूरे रथ का निर्माण हुआ है। लकड़ी से इसे बनाया गया है और इसे भी लंबे वक्त तक जो कारीगर इसका निर्माण कर रहे थे वो इससे जुड़े हुए रहे। उसके बाद हमने आपको कल तस्वीरें दिखाई थी जब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस कार्यक्रम का हिस्सा बनती हैं और उसके बाद पूजन अर्चन के बाद विधि विधान के साथ भगवान जगन्नाथ की जो रथ यात्रा है उसकी शुरुआत हुई थी। आगे आगे बालभद्र, पीछे पीछे सुभद्रा और सबसे पीछे भगवान जगन्नाथ की ये जो यात्रा है वो यहाँ पर निकलती हुई। ये अद्भुत समागम है, ये धर्म, ये भक्ति, ये भाव और इसके साथ ही साथ जो संस्कृति है उसकी छटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और मानो पूरा का पूरा देश इस वक्त पुरी में जुट गया हो। सनातन संस्कृति के लिहाज से ये जो महत्वपूर्ण घटना है उसका जिक्र आपको कई वेदों में मिलेगा, पुराणों में इसका जिक्र मिलता है कि किस तरीके से प्रभु जगन्नाथ का ये जो पूरा उनकी एक यात्रा है वो निकाल दी जाती है। कहा जाता है कि प्रभु ने खुद अपनी मौसी से वादा किया था कि हर साल वो इस रथ यात्रा के ज़रिए पहुंचेंगे, अपनी मौसी के यहाँ विश्राम करेंगे और 8 दिन तक दरअसल वो वहाँ पर रहने वाले हैं। और इसी को लेकर के हर साल की ऐसी तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। ये दो तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर। जहाँ तक निगाहें दौड़ाइए वहाँ वहाँ तक आपको सिर्फ और सिर्फ श्रद्धालुओं का हुजूम नजर आएगा। ये जो रथ हैं वो आपको नजर आएंगे जिसको खींचते हुए हजारों की संख्या में श्रद्धालु जो भक्ति भाव के साथ यहाँ पर पहुँचे हैं। भगवान जगन्नाथ यानी कि जग के नाथ, उनकी पूजा अर्चना हो रही है।
और इसको लेकर के विशेष प्रबंध देखने को मिल रहे हैं। चारों तरफ जय जगन्नाथ की गूंज आपको सुनाई देगी। सुबह सुबह मंगल आरती हुई, भोग लगाया गया प्रभु को और उसके बाद एक बार फिर से इस यात्रा की शुरुआत हो चुकी है। हालांकि बड़ी चुनौती प्रशासन के सामने भी, क्योंकि आप इन तस्वीरों के जरिए अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में यहाँ पर रिकॉर्ड श्रद्धालु पहुंचे हैं। तो ऐसे में व्यवस्थित ढंग से इस यात्रा को संपन्न कराया जाए, ये कोशिश रहती है। दो कैमरों के जरिए इस वक्त हम आपको रथ यात्रा live दिखा रहे हैं, कैमरा 1 और कैमरा 2। देखिए कैमरा 2 में आपको दो रथ यहाँ पर नजर आ रहे हैं, हालांकि तीन रथ है जिसमें आगे बड़े भाई बलभद्र और उसके बाद बहन सुभद्रा और पीछे भगवान जगन्नाथ के रथ इसमें शामिल है। और क्योंकि इतनी ज़्यादा भीड़ है, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पुलिस प्रशासन की तरफ से क्राउड मैनेज किया जा रहा है, एआई का सहारा लिया जा रहा है, ये भी बहुत अहम है। क्राउड मैनेजमेंट के लिए पहले से व्यवस्था बनाई दी गई थी, वहाँ पर पैरामिलिट्री फोर्सेस की तैनाती इस वक्त देखने को मिल रही है, वॉलंटियर्स डिप्लॉय किए गए हैं ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो उन श्रद्धालुओं के लिए भी जो यहाँ पर पहुँच रहे हैं और जो इसमें सम्मिलित हो रहे हैं। ये तस्वीरें इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर पूरी से लाइव आपको दिखा रहे हैं। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध किए गए हैं और अगर आप नज़र दौड़ाएंगे आपको नज़र आएगा कि वहाँ पर जो इमारत है, वहाँ पर जो बिल्डिंग्स हैं, उसके ऊपर भी लोग मौजूद हैं। यानी कि जितनी भीड़ आपको इस वक्त सड़क पर रथ यात्रा के साथ साथ चलती हुई नजर आ रही है, उसी भीड़ की जो शक्ल है वो आपको इन बिल्डिंग्स के ऊपर, छतों पर भी नजर आएगी, जहां पर लोग इतने उत्साहित हैं कि वो इस कार्यक्रम का हिस्सा बनना चाहते हैं। देखिए अब धीरे धीरे रथ को खींचा जा रहा है और कहा जाता है कि भगवान जगन्नाथ के रथ को सिर्फ खींचने से ही आपको वहां पर फायदा पहुंचता है, आपकी मुरादें पूरी होती है। कहा जाता है कि 100 यज्ञ के बराबर आपको पुण्य की प्राप्ति होती है। अब इन रथों में क्या विशेषताएं हैं वो भी आपकी टीवी स्क्रीन पर। रथों के बाहर सुंदर कलाकृतियां बनी हुई हैं, अलग अलग रंगों से उसको सजाया गया है, लाल, पीला, नीला कलर का इस्तेमाल किया गया है। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं, हरे रंग का भी इस्तेमाल किया गया है। इन तस्वीरों में आपको नजर आएगा कि किस तरीके से वहाँ पर जो साधु संत हैं आरती करते हुए हर कोई इस वक्त प्रभु जगन्नाथ की भक्ति में आपको लीन नजर आएगा। इन तस्वीरों के जरिए आप देखिए किस तरीके से वहां पर जब शुरुआत होती है बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं का जमावड़ा लग गया। ये कल भी जो तस्वीर सामने आई थी जब लगभग लगभग 2:30 बजे का वक्त रहा होगा जब प्रभु की जो यात्रा थी उसकी शुरुआत होती है, और तब से लेकर के अब तक सिर्फ दिन बदल गया है लेकिन तस्वीर वैसी ही है। उसी तरीके का उत्साह आपको नजर आएगा, लोगों में उतनी ही उत्सुकता, उतनी ही प्रफुल्लता आपको यहाँ पर नजर आएगी इस समारोह का हिस्सा बनने के लिए। ये सांस्कृतिक धार्मिक एक संयोग नजर आता है। देखिए किस तरीके से ये जो अद्भुत समागम है, हर कोई इस पल का साक्षी बनना चाहता है। न केवल देश के कोने-कोने से लोग यहाँ पर पहुँचते हैं रथ यात्रा में सम्मिलित होने के लिए, बल्कि दुनिया के कोने-कोने से प्रभु जगन्नाथ के जो भक्त हैं वो पहुंचते हैं। और इस वक्त ऐसी तस्वीरें इस वक्त ओडिशा से सामने आ रही है। पुरी के लाइव तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, जहां पर तमाम तरह के प्रबंध किए गए हैं और इसी भारी सुरक्षा के बीच प्रभु जगन्नाथ की रथ यात्रा आगे की तरफ बढ़ती हुई।